नमस्कार, स्वागत करते हैं अपने सभी दर्शकों का अपने इस विशेष कार्यक्रम भारतीय न्याय संहिता 2023। अंग्रेजों के समय बने कानून में आमूलचूल परिवर्तन करके हमारी नई सरकार ने आम जनमानस, आम जनता के लिए नए कानूनों को नया स्वरूप दिया है। क्या फ़ायदे हो रहे हैं इस नए कानून से, जनता क्या सोचती है इसके बारे में, हमारे विशेषज्ञ क्या सोचते हैं इस बारे में, हम आज अपने स्टूडियो में आमंत्रित किए हैं इसी विषय पर चर्चा करने के लिए। हमारे साथ हैं श्री विनय जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं। हमारे साथ हैं श्री आकाश सिन्हा जी, ये फैकल्टी हैं आर के डी। अपना परिचय बताइए आकाश जी।
आर के सर मैं आर के डी एफ यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ।
जी, बहुत अच्छा। ये इस विषय के जानकार और विशेषज्ञ माने जाते हैं। विनय जी पत्रकारिता से जुड़े हैं और आम जनमानस की बातों को बहुत अच्छे से समझते हैं और आम जनमानस की जो प्रतिक्रियाएं हैं इस कानून के प्रति उनका भी गहरा विश्लेषण ये करते हैं। आइए बात करते हैं सबसे पहले विनय जी से। विनय जी, नया कानून लागू हुआ है देश में, क्या आपको लगता है इस कानून से क्या-क्या सुविधाएं मिल रही है हमारे आम जनता को?
नहीं, देखिए, एक जुलाई से इस देश में नया कानून लागू हुआ है और जो ये कानून है, इस कानून में भारत की आत्मा समाहित की गई है।
जी
क्योंकि पहले जो कानून था, अब जैसे राजद्रोह का कानून था, उसको बदल दिया गया। अब आप सरकार के खिलाफ बोल सकते हैं, देश के खिलाफ नहीं बोल सकते। तो कई कानूनों में बदलाव किया गया। और दूसरी तरफ आप कह सकते हैं कि जो महात्मा गांधी ने शासन परिवर्तन की लड़ाई उन्होंने नहीं लड़ी थी, उन्होंने देश को आज़ाद कराने की, स्वराज के लिए उन्होंने आंदोलन। लेकिन आज क्या है कि आज जो परिवर्तन हुआ है वो देश की आत्मा इसमें है, निहित है। इन कानूनों में देश की के लोग जो चाहते थे वो निहित है और न्याय प्रक्रिया को सरल बनाया गया है। और अगले 100 साल तक जो डेवलपमेंट होगा विज्ञान के क्षेत्र में, अन्य क्षेत्रों में, तो उसको भी ध्यान में रखते हुए इस कानून को बनाया गया है कि अगर कोई नई पद्धति भी आएगी तो उसके अनुसार किस तरह से मिलेगा, न्याय मिलेगा। क्योंकि पहले का प्रावधान क्या था कि दंड देने का प्रावधान था, आज क्या है कि न्याय का प्रावधान है।
बिल्कुल।
तो ये न्याय का प्रावधान हो, ये बड़ी बात है। और इसके लिए भारत की सरकार, जो अभी वर्तमान सरकार है, इसने कानून को बनाने का काम किया। और आप कह सकते हैं कि जो हमारा व्यवस्था रहा है, व्यास का, बृहस्पति का, कात्यायन का, चाणक्य का, वात्स्यायन का, देवनाथ ठाकुर का, जयंत भट्ट का, रघुनाथ शिरोमणि जैसे अनेक लोग जो जिन्होंने इस न्याय का सिद्धांत को प्रतिपादित किया, उसके अनुरूप इसमें उतारा गया है।
जी, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर बात आपने बताई। आते हैं आकाश जी आपके पास।
जी सर।
पहले था भारतीय दंड संहिता, अब हो गया भारत न्याय संहिता।
जी सर।
क्या विशेष अंतर आपको समझ में आता है इस कानून में?
सर जहाँ तक की बात है भारतीय दंड संहिता और भारतीय न्याय संहिता की, भारतीय दंड संहिता अपने आप में एक चीज़ को बताता है कि वो दंड देने के लिए बनाई गई थी और बाय दी ब्रिटिश गवर्नमेंट बनाई गई थी।
जी।
तो वहाँ पे जो उद्देश्य था ब्रिटिश पार्लियामेंट का, वो नागरिकों को दंड देने की थी। आज का जो उद्देश्य है, जो आज हमारा जो कानून आ रहा है भारतीय न्याय संहिता, यहाँ पे न्याय देने का मुख्य उद्देश्य है कि जी लोगों को जस्टिस दिलाना, सिटीजन को जस्टिस दिलाना, मेक मेन जो उद्देश्य है वो न्याय का है सर।
जब भारतीय न्याय संहिता बनी, सबसे बड़ी विडंबना जो मुझे समझ में आती है, शायद आप लोग भी सहमत होंगे, 1860 में बना भारतीय दंड संहिता।
जी सर। जी सर।
किसी भी काम को करने के लिए कोई प्रक्रिया होती है, लेकिन भारतीय न्याय संहिता बन, भारतीय दंड संहिता बनने के बाद में जो साक्ष्य अधिनियम बना वो अठारह सौ अंठानवे, मतलब जो प्रक्रिया होनी चाहिए वो अड़तीस साल बाद बनी।
जी। जी। बात बनी।
अठारह में हमारा देश का सबसे पहला स्वतंत्रता आंदोलन हुआ।
जी।
1860 में अपना कानून थोप दिया और उसका नाम दिया गया भारतीय दंड संहिता।
जी सर।
और प्रक्रियाएँ बनी अठारह में। ये बड़ी विडंबना नजर आती थी मुझे। खैर, आप शायद इससे सहमत, विनय जी आप इससे सहमत हो रहे हैं?
नहीं देखिए, बदलाव क्योंकि समय के साथ सभी चीज़ों में बदलाव, और इवन डार्विन का कहना था कि survival of the fittest, struggle for existence, जो अस्तित्व के लिए, अस्तित्व के लिए अपना बचाने के लिए जो संघर्ष करने की मादा होती तो उसी से कोई सर्वाइव कर सकता। अब देखिए ना, दुनिया में एक समय डायनासोर सबसे बड़ा जानवर था, आज वो विलुप्त हो गया क्योंकि वो अपने को परिस्थिति के अनुसार ढाल नहीं पाया। तो आज जो कानून की आवश्यकता है उस कानून की आवश्यकता को ध्यान में रखकर नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने इस कानून को बनाने का काम किया। ये वर्तमान सरकार ने इस कानून को बनाने का और लागू कराने का, पार्लियामेंट से पास कराने के बाद इस कानून को देश में लागू। अब इससे क्या है कि न्याय, गरीबों को न्याय मिलेगा और न्याय मिले गरीबों को और समयबद्ध न्याय मिले। कई चीज़ों में तो ऐसा है कि तीन साल में न्याय मिलेगा, उन, उनका जजमेंट आ जाएगा। तो ये सब आप कहीं एफआईआर कहीं से कहीं कर सकते हैं आप। तो कई चीज़ों में बदलाव किया गया है, सरलीकरण किया गया है और इस सरलीकरण का लाभ निश्चित रूप से मिलेगा। ठीक है, कई धाराओं में भी बदलाव किया गया है, पुराने जो धारा हैं बदल भी गए हैं। जैसे 375, 376 होता था बलात्कार के लिए, अब उसकी जगह पर तिरसठ, तिरसठ और चौंसठ
और चौंसठ। जी।
ये तो धाराओं का नंबर बदला है,
सामूहिक।
नंबर बदला
हाँ
511 से
सर, अगर इसको हम
हाँ
378 लाने में वो तो चेंज हो गई है।
लोग जी सर, अगर सर
हाँ।
आकाश जी आपसे जानना चाहेंगे, आम जनता को इस भारतीय न्याय संहिता नए कानून से क्या फायदे आपको नजर आ रहे हैं?
जी सर। सर अगर मैं सरल भाषा में लोगों को समझाना चाहूँ तो भारतीय दंड संहिता और भारतीय न्याय संहिता में कोई बहुत अंतर नहीं है। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक बुक है जिसकी पेज को ऊपर नीचे कर दी गई है। जैसे कि जो सेक्शंस हैं उसके नंबरिंग को चेंज कर दिए गए हैं। जैसे कि जो हमारे पुराना दंड संहिता था उसमें 511 सेक्शंस थे, धाराएँ थे। आज का जो न्याय संहिता है उसमें तीन सौ अंठावन धाराएँ हैं।
ठीक है।
तो सर ऐसा है कि एक चीज़ और मैं सर के साथ जोड़ना चाहूँगा इनके बातों में। सर ने जैसा कहा कि लॉ is very dynamic और law is a reflection of society also.
जी जी जी।
So law वही हो सकता है जो समय के साथ बदलता हो।
जी।
तो उस समय की ज़रूरतें कुछ और थी। 1860 में अगर आप देखोगे तो कुल मिला के एक साल पुराना लॉ को हम लोग फॉलो कर रहे थे अपने न्याय व्यवस्था के लिए।
हम्म।
तो चीज़ें बदली, क्राइम का तरीका बदला, ऑफेंस बदला, तो हमारे लॉ में भी बदलाव होना स्वाभाविक था। तो ये जो बदलाव है मैं तो इसको बहुत ही पॉजिटिव देखता हूँ। और जैसे कि सर कुछ प्रावधान इसमें ऐसे हैं सर कि जैसे कि पहले बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे कि दंड संहिता में जैसे रेप को ही अगर हम लोग उसको लें तो पहले तीन सौ थ्री सेवेंटी फाइव में रेप थे, ठीक है, उसकी पनिशमेंट थ्री सेवेंटी सिक्स में थी और डिफरेंट डिफरेंट उसके सेक्शंस थे जहाँ पे रेप जो है माइनर के लिए क्या हो सकता है, उसकी पनिशमेंट क्या हो सकती है, अगर कोई चाइल्ड है जिसकी उम्र 12 साल से कम है तो उसकी पनिशमेंट अलग होती थी। लेकिन जो हमारा न्याय संहिता है इसमें एक लाइन में कहा गया है कि अगर कोई भी बच्ची या कोई भी बच्चा जो है 18 साल से कम की उम्र की है तो स्पष्ट शब्दों में कहा गया है कि उसकी मृत्यु दंड उसकी मैक्सिमम सेंटेंस हो सकती है। तो ये सर एक सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा आ, आ, क्या बोलेंगे इनिशिएटिव है बाय दी गवर्नमेंट.
बहुत अच्छा।
और बाकी तो सर जब लॉ इंप्लीमेंट हो ही चुकी है फर्स्ट जुलाई 2023 से, तो इसके परिणाम भी हम लोगों को देखने को 24 सॉरी 2024 से, तो इसका परिणाम
हम्म टू टू थाउज़ेंड ट्वेंटी फोर जी जी।
तेईस में
भी हम लोग को देखने को जल्द
बना था।
तेईस में दिसंबर में पार्लियामेंट से इसको पास कराया गया था, लोकसभा राज्यसभा से,
ही मिलेगा। पास हुआ
जी जी।
और एक जुलाई 2024 से इसको लागू किया गया था।
24 से इसको लागू कर दिया गया। जी सर,
तो इसलिए ये कानून बहुत ही उपयोगी कानून कह सकते हैं इसको है।
हम्म
और इसमें कई, जैसे खास करके भारतीय न्याय संहिता जो है उसमें 21 नए अपराधों को जोड़ा गया है, जिसमें एक बहुत महत्वपूर्ण मॉब लिंचिंग है।
हम्म हम्म
आप मॉब लिंचिंग का सुनते होंगे, तो ये
सामूहिक हिंसा जिसको कहा जाता है किसी के
जी जी।
सामूहिक हिंसा, तो ये बहुत प्रचलित शब्द पिछले कुछ वर्षों में सुनाई पड़ रहा था, तो इसके लिए भी कानून में प्रावधान किया गया है और ये एक अच्छी पहल है भारत सरकार, केंद्र
विरुद्ध बिल्कुल।
और यहीं तक नहीं सर, मैं कुछ जोड़ देता हूँ सर, जैसे मॉब लिंचिंग सर ने कहा तो उसमें सर जो पनिशमेंट है वो डेथ पेनल्टी है, जो कि पहले
सरकार।
अच्छा अच्छा।
नहीं थी। तो इससे कहीं ना कहीं इस चीज़ों को कंट्रोल करने में हमें मदद मिलेगी अपराध को।
अपराध को इस तरह के अपराधों को सामूहिक अपराध जिसको कहा जाता है।
जी सर, जी सर, जी
आप बताइए मुझे जो पब्लिक
और नहीं, चूंकि चूंकि जो हम मानव सबसे ज़्यादा समझदार बिरादरी माना जाता है दुनिया में, जितने भी जीव हैं उसमें सबसे समझदार मानव माने जाते हैं, तो कोई भी जो सभ्य सोसाइटी है इस तरह की घटना को पसंद नहीं करता है, इस तरह की घटना को कंडेम करता है, मॉब लिंचिंग की घटना को कंडेम करता है। तो इस तरह की घटना न हो इसके लिए सरकार ने सख्त कानून बनाया है कि कोई अब दुस्साहस न करे इस तरह की घटना को अंजाम देने के लिए। और ये कि जो भारत के सिटीजन है, भारत के जो नागरिक है, उनको जो अधिकार है वो अधिकार उनको मिले और वो अपना जीवन स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करे, कोई उन पर इस तरह की घटना न हो, इसलिए कानून को सख्त बनाया गया है कि कोई इस तरह की घटना को कर नहीं पाए भविष्य में।
कर नहीं पाए बिल्कुल सही बात है।
जी
जो आम जनता में जो एक भय का माहौल होता है कि मैं कोई घटना हो गई तो उसकी एफआईआर कैसे करूँ।
जी सर।
सबसे पहला तो सवाल यही आता है कि एफआईआर कैसे हो, घटना की सूचना कैसे दर्ज हो।
जी सर।
आदमी को एक डर होता है कि मैं थाना नहीं जाऊँ या फिर मैं मेरी बात को कोई सुन पाएगा या नहीं सुन पाएगा।
जी सर।
नए कानून में कुछ नए प्रावधान किए गए हैं क्या आकाश जी?
जी सर, एकदम है।
जी।
सर जैसे कि सर जो हमारी पुरानी कानून थी, जो एफआईआर की व्यवस्था थी वो एक सौ चौवन में थी, धारा एक सौ चौवन में। जो अभी न्याय संहिता है सर उसमें एक सौ तिहत्तर में है सर। इसमें अलग क्या है सर? इसमें अलग ये है कि अगर कोई भी नागरिक चाहे तो कहीं भी वो एफआईआर कर सकता है, चाहे वो अपने जुडिक्शन में हो या ना हो, वो किसी भी पुलिस स्टेशन में एफआईआर को दर्ज करा सकता है। और इवन ऑनलाइन तरीके से ई ई एफआईआर का कॉन्सेप्ट जो है सर ये पहली बार आया है।
हम्म
और सर कहीं ना कहीं एफआईआर की सर पहले क्या होता था कि जब आप पुलिस स्टेशन जाते थे नागरिक यहाँ किसी भी समस्या को लेके, तो जो पुलिस ऑफिसर चाहे आईओ होते थे, एसएचओ होते थे, वो चीज़ों को टाल मटोल करते थे। तो अब क्या है कि एफआईआर रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी हो गया है। हाँ, एक प्रावधान उसमें ऐड किया गया है कि वो प्रिलिमिनरी इंक्वायरी कर सकते हैं before registration of FIR, but कहीं ना कहीं आप देखा जाए तो एक तरह से बहुत ही बेनिफिशियल होगा सोसाइटी के लिए कि सबसे पहला स्टेप किसी भी अपराध की घटना में एफआईआर होता है।
हम्म
जब एफआईआर ही रजिस्टर्ड नहीं होता था तो इन्वेस्टिगेशन की ही बात नहीं होती थी।
हम्म
जब एफआईआर होगी तो पुलिस भी रिस्पॉन्सिबल होंगे और उनकी जवाबदेही तय की जा सकती है।
तय किया जा सकता एफआईआर से संबंधित ये मामला हो गया।
जी सर।
मीना जी, आपसे जानना चाहेंगे आम जनता को नए कानून से और क्या फायदे आपकी समझ में आ रहे हैं?
नहीं, कई बदलाव इसमें किए गए हैं। अब आप देखिए ना, जो साक्ष्य वगैरह जुटाने का है, सरकार का यह भी मानना है कि जो ये कानून बनाया गया है इससे बहुत जल्द न्याय लोगों को मिलेगा। और साक्ष्य जुटाने के लिए 900 फॉरेंसिक लैब जो है देश भर के साढ़े आठ सौ थानों से जोड़े जा रहे हैं, तो इससे तेज़ी से न्याय मिलने की प्रक्रिया तेज होगी और इससे गरीबों को काफ़ी लाभ होगा। और जो नागरिक सुरक्षा संहिता है तेईस, उसमें भी उनतीस नए सब सेक्शन जोड़े गए हैं। इसके अलावा चौवालीस नई व्याख्या और स्पष्टीकरण जोड़े गए हैं, चौदह धाराओं को निरस्त किया गया है। तो कई ऐसे काम, क्रांतिकारी काम हुए हैं जिससे कि आम लोगों को बहुत ही सहूलियत मिलने जा रहा है।
जी।
साक्ष्य की बात हुई, पहले होता था कि साक्ष्यों से छेड़छाड़ हो जाती थी, अब इस नए कानून के तहत क्या है प्रावधान?
जी सर। जी सर। सर जैसे कि साक्ष्यों के स्वर लेके क्या होता था कि जब कोई भी पुलिस ऑफिसर है उनके बहुत सारे काम होते हैं। पहला तो इन्वेस्टिगेशन करना होता है, सर्च करना होता है, सीजर करना होता है। जो हमारे नए प्रावधान हैं उसमें धारा 105 ये कहता है कि जब भी पुलिस ऑफिसर कोई इन्वेस्टिगेशन करती है या सर्च करती है तो उस केस में उस प्रोसीडिंग का वीडियोग्राफी करना अनिवार्य हो गया है, जिससे कि सर मैनिपुलेशन नहीं हो सकता है कहीं ना कहीं। और दूसरी बात है सर, एक चीज़ और इसमें बहुत अच्छी बात है जो कि जैसे जो विक्टिम है सर, विक्टिम को पुलिस ऑफिसर की ये ड्यूटी हो गई है या अब वो इनका ड्यूटी है कि वो उस चीज़ को विक्टिम को बताना अनिवार्य है साठ दिनों के अंदर कि आपका इन्वेस्टिगेशन जो है अभी तक कहाँ पहुँचा है।
अच्छा, आप पर हम्म।
ऐसे क्या होता था, एफआईआर दर्ज करा, विक्टिम को पता ही नहीं क्या काम चल रहा है, इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक पहुँचा है। तो now it is a legal duty of the police officer to communicate the stage of the investigation.
मतलब मेरी शिकायत का क्या हुआ, पहले लोगों में संशय रहता था कि मैंने जो शिकायत की उसका क्या हुआ, और कोई बताने वाला नहीं होता था, कोर्ट कचहरी और थाना दौड़ते रहे।
जी सर, क्या हुआ नहीं होता था। जी सर, जी सर।
अब हो गया कि अब आप क्या बता रहे हैं?
जैसे कि पुलिस ऑफिसर जो है वो बाध्य है इंफॉर्मेशन साझा करने के लिए विक्टिम के साथ कि अभी कहाँ तक इन्वेस्टिगेशन पहुँचा है, उसमें क्या डेवलपमेंट हुआ है।
हम्म।
तो ये सर एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है सर, मैं समझता हूँ।
बढ़िया, बहुत बढ़िया बात आपने बताई।
जी सर।
एफआईआर से संबंधित पहले था कि एफआईआर की कॉपी लेने में लोगों को पसीने छूट जाते थे विनय जी, अपने मुकदमे से संबंधित कागजात लेने में पसीने छूट जाते थे। अब नए कानून में आपके हिसाब से क्या बदलाव आया?
नहीं, अब तो कहीं से आप कर सकते हैं, पहला नंबर कहीं से एफआईआर कर सकते हैं, और चूँकि अब जो टेक्नोलॉजी का ज़माना आया है उसके आधार पर भी उसका उपयोग करके भी आप एफआईआर फाइल कर सकते हैं।
जी।
तो बहुत ही सुविधाजनक बनाया गया है आम लोगों को कैसे ज़्यादा से, चूँकि देखिए जो तीनों कानून था आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट, ये अंग्रेजों के ज़माने का था और सौ साल से पुराना ही ज़्यादा कानून था।
जी।
कभी-कभी जब हम लोग चर्चा करते थे आपस में तो लोग कहते थे, बड़े-बड़े अधिकारियों से जब बात होती थी, जजेस से बात होती थी, तो वो लोग कहते थे कि इसमें बदलाव आवश्यक है। चूँकि उस परिप्रेक्ष्य में जब ये कानून बना था उस परिप्रेक्ष्य में सही था, लेकिन आज परिस्थितियाँ बदल गई। अब परिस्थितियाँ बदल गई, अब जैसे आज ये मोबाइल का युग आया तो मोबाइल में जो साइबर क्राइम हो रहा है, अगर उसके लिए आप कानून नहीं बनाएँगे तब तो वो दंडित नहीं हो पाएँगे। तो इसलिए जो परिस्थितियाँ हैं उस परिस्थितियों के अनुसार आपको कानून बनाना पड़ेगा। और ये भारत सरकार की, नरेंद्र मोदी सरकार की एक अच्छी पहल है और एक हिम्मत वाला, चूँकि अपने देश में क्या है, अपने देश में जब कोई नया कानून आप बनाने लगेंगे तो कई लोग कई तरह की बातें करने लगेंगे। कुछ लोग कहेंगे संविधान बदला जा रहा है, कुछ लोग कुछ तरह का आरोप लगा रहे हैं, जबकि ऐसी बात नहीं है। जो भी सरकारें होती है वो सरकार जनता के हित में काम करती है, चाहे आज नरेंद्र मोदी की सरकार है या पहले भी जो प्रधानमंत्री हुए देश के, पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर मनमोहन सिंह तक जितने प्रधान, सबने देश के कल्याण के लिए काम किया, सबने देश को आगे बढ़ाने के लिए काम किया। वर्तमान सरकार हिम्मत के साथ काम कर रही है और नया कानून लेकर आ रही है जो जनता के लिए बहुत ही उपयोगी कानून है।
मैं आपको इस बार में एक बार रोकना चाहूँगा। 1860 में वो कानून बना, उसमें लिखा था संपूर्ण भारत, जम्मू एवं कश्मीर को छोड़कर।
जी सर। छोड़कर।
आज के कानून में संपूर्ण भारत शब्द है, तो क्या बहत्तर सालों में लोगों को नजर नहीं आया था कि जम्मू और कश्मीर भी हमारा अभिन्न अंग है?
जी सर।
एक बड़ी विडंबना थी। खैर, एफआईआर से संबंधित जो मुझे जानकारी है, मैं आम जनता को बताना चाहूँगा, हमारे दर्शकों को बताना चाहूँगा कि एफआईआर की कॉपी लेने में जो पसीने छूटते थे उसके लिए भी नए कानून में कुछ प्रावधान किया है।
जी जी सर। जी सर। जी सर, उसमें सर धारा एक सौ तिहत्तर सब क्लॉज टू ये बोलता है कि जो भी एफआईआर दर्ज हुई है उसकी फ्री कॉपी देना अनिवार्य है।
क्या है वो? अच्छा,
अब जो भी नागरिक है अपनी एफआईआर की कॉपी वो फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकती है थाने से।
थाने से।
जी सर।
बहुत अच्छी बात। पहले होता था महिलाओं के प्रति भी कुछ कानून बने थे, लेकिन इस नए कानून में महिलाओं से संबंधित अपराध के लिए भी कुछ किया गया है।
जी सर। जी सर, क्या हुआ है कि सर जो महिलाएँ और जो बच्चे हैं सर वो इस सोसाइटी के बहुत महत्वपूर्ण अंग हैं।
हम्म,
तो सर क्या किया गया है कि जो पहले हमारा दंड संहिता था वहाँ पे जितने भी प्रोविजंस थे या जो धाराएँ थे जो कि महिलाओं से रिलेटेड थे या बच्चों से, वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे थे।
ठीक है,
अब नए कानून में क्या किया गया है सर कि इसको एकोमोडेट कर दिया गया और एक चैप्टर के रूप में, और वहाँ पे लगभग 20 ऐसी धाराएँ हैं जो कि महिलाओं और बच्चों के रिलेटेड क्राइम को डील करती है। तो सर एक तो पहला चीज़ ये है सर, जैसे कि मैंने बोला कि सर गैंग रेप के केस, केस में जैसे कि धारा 70 जो हमारा जो नया कानून है भारतीय न्याय संहिता, धारा 70 ये बताता है कि अगर कोई भी बंद इंसान जो है अगर रेप के लिए, गैंग रेप के लिए पाया जाता है तो उस केस में सर उसको डेथ पेनल्टी उसका प्रावधान की गई है सर। तो सर ये बहुत बड़ी कदम है जिससे कि सर देखिए सर एक बात बोली गई है, मैं जोड़ना चाहूँगा कि लॉ में जब तक डिटरेंट नहीं होगी, उसमें पनिशमेंट नहीं होगी, तो लोग उसको फॉलो नहीं करेंगे।
बहुत बड़ा कदम सचमुच। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल
जैसे कि ऑस्टिन सर एक जूरिस्ट है, उन्होंने कहना है कि law is a command of sovereign and it is backed by sanction. कहने का मतलब सर कानून वही है जो कि सरकारें बनाती है या सरकारें बनाती है, और सर कानून का इम्प्लीमेंटेशन तभी हो सकता है जब उसको सख्ती से इम्प्लीमेंट किया जाए, उसकी पनिशमेंट बहुत ही डिटरेंट हो, बहुत ही कड़ा हो, हार्ड हो। तो सर जैसा कि हमने बोला कि गैंग रेप के केस में, माइनर के केसेस में डेथ पेनल्टी है, तो कहीं ना कहीं सर इससे क्राइम रेट में कमी जरूर आने की अपेक्षा मैं रखता हूँ।
बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात।
जी सर।
मीना जी, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, ये पहला शब्द हुआ करता था अदालती कार्रवाई में। आपके हिसाब से नए कानून में क्या लगता है आपको, कुछ है इसमें?
नहीं, इसमें तो प्रावधान किया गया है कि अब तीन साल में किसी भी पीड़ित को न्याय मिले। कई ऐसे 180 दिन की बात है कि उसमें न्याय मिले।
जी सर, 180 दिन की बात है सर उसमें।
पहले तारीख पर तारीख है, एक एक केस हम लोग कितना केस जानते हैं जो 20 साल, 25 साल, 30 साल चलता रहा और उसके बाद जब कई लोगों की तो उस दौरान मृत्यु हो जाती थी और तब भी तारीख पर तारीख चलता रहा।
जी सर।
तो जस्टिस डिले जस्टिस डिनाई एक कहावत है।
जी जी।
तो आप जितना न्याय विलंब से दीजिएगा उतना न्याय
बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं होगा वो।
नहीं होगा। तो इसलिए इसको ध्यान में रखा गया है और एक समय सीमा तय की गई।
जी सर।
अब आप देखिए ना, कई ऐसा होता है कि भाई कोर्ट में जज रिजर्व रख लेते हैं जजमेंट, और वो कोई निश्चित नहीं अवधि है कि कितने अवधि तक वो रिजर्व रहेगा। तो इस तरह की चीज़ों में और भी जो सुधार हुआ है और भी सुधार की आवश्यकता है कि एक समय सीमा हर चीज़ में तय होनी चाहिए कि भाई कितना दिन तक आप स्टे दे सकते हैं, कितना दिन तक आप रिजर्व रख सकते हैं जजमेंट।
जी।
तो ये प्रक्रिया धीरे धीरे सुधार की जो प्रक्रिया चल रही है, उस प्रक्रिया के तहत एक अच्छी पहल है भारत सरकार की, और जो कुछ और भी है उसको आगे और भी सुधार करके और बेहतर बनाया जाएगा। फिलहाल जो अभी तीनों कानून आया है वो भारत के परिप्रेक्ष्य में भारत की आत्मा उसमें केंद्रित है, भारत की आत्मा को ध्यान में रखकर उस कानून को बनाया गया। पहले का जो कानून था वो ब्रिटिश की आत्मा थी, अब देशद्रोह का मामला था, राजद्रोह का। अब राजद्रोह तो रहा नहीं, अभी अंग्रेज के खिलाफ ने हम लोग राजद्रोह करते थे तो उनको लगता था उनके खिलाफ जब बगावत करते थे तो उनको लगता था राजद्रोह है, जबकि सरकार की आप आलोचना कर सकते हैं, हाँ देश की आलोचना नहीं कर, क्योंकि देश सर्वोपरि है, देश सबसे पहले, तो हम देश की आलोचना नहीं कर सकते हैं, लेकिन सरकार की आलोचना लोकतंत्र में तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आप सरकार की आलोचना कर सकते हैं, पक्ष में है विपक्ष
जी जी।
जी सर।
में है, तो लोकतंत्र तो पक्ष और विपक्ष से चलता है। और कहीं कहीं विधानसभा वगैरह में तो लिखा रहता है, बिहार विधानसभा में लिखा हुआ है कि विपक्ष भी सरकार के अंग होते हैं। तो इस तरह से बहुत सा सुधार किया गया और इस सुधार का लाभ आने वाले समय में ये भारत के लोगों को मिलेगा।
जैसे सर ने कहा तारीख पे तारीख, सर एक प्रावधान बहुत अच्छा इसमें की गई है न्याय संहिता में, भारतीय नागरिक सुरक्षा में सर बेसिकली ये किया गया है कि दो एडजॉर्नमेंट ही हो सकती है, दो तारीख से ज़्यादा वो नहीं दे सकते, एडजॉर्न नहीं कर सकते हैं जज केस को।
जी जी। जी। मतलब जो पहले होता था कि तारीख पे तारीख पड़े पड़ती जा रही, ठीक।
तारीख पे तारीख पे तारीख, वो अब नहीं होगी। अब मैक्सिमम जो है दो बार एडजॉर्नमेंट ली जा सकती है।
हम्म हम्म
पहले क्या होता था सर कि कभी विटनेस नहीं आया तो उस वजह से एडजॉर्नमेंट, कभी विक्टिम ही नहीं आया उस वजह से एडजॉर्नमेंट, तो इस वजह से भी हमें जस्टिस में डिले होती थी।
हम्म हम्म।
तो जो हमारे नए प्रावधान है, जो नए कानून है, उसमें दो ही एडजॉर्नमेंट लेने की अनुमति दी गई है सर।
मतलब दो ही बार आपको तारीख मिल सकती है, ऐसा नहीं कि उसको लंबा कीजिए।
जी सर। नहीं सर, केस तो चलेगी बट एडजॉर्नमेंट आप नहीं ले सकते हैं ज़्यादा। पहले क्या था सर कि किसी भी रीज़न को बता के या किसी चीज़ को आप एडजॉर्नमेंट 10 बार, 12 बार, 15 बार ले सकते थे, बट आज के कानून में क्या है, दो बार ही एडजॉर्नमेंट आप ले सकते हैं।
एडजॉर्नमेंट नहीं ले सकते।
एक और
अब कई बार कई बार ऐसा भी होता है कि भाई वकील वकील साहब नहीं आए हैं, आप किसी बल बीमार हैं, तो इस तरह करके समय बढ़ाया जाता था।
ये सर एक मुख्य बदलाव है। जी सर। जी।
तो वो सब चीज चूँकि आप दो ही बार ऐसा कर सकते हैं, कभी बार कहा जाता था भाई वकील साहब बाहर चले गए हैं बहस करने, वो आएंगे, तो इस तरह से केस को डिले करने की भी टेक्निक थी और वकील इसका लाभ लेते थे।
जी, ऐसा दो ही बार कर जी।
अब इस पर रोक लगाया गया है तो इसका लाभ है आम लोगों को मिलेगा,
आम जनता को मिलेगा।
जैसे जी सर।
एक और जो मामला होता था कि लोग जो द्वितीय पक्ष होता था, एक तो पीड़ित पक्ष हो गया, एक दूसरा प्रतिवादी पक्ष हो गया।
जी। जी सर। जी सर।
प्रतिवादी पक्ष अगर अदालत में हाजिर नहीं हुआ तो केस की पूरी सुनवाई रुक जाती थी।
जी सर।
अब उसके लिए कुछ प्रावधान इसमें है?
जी सर, अगर जो पक्ष नहीं भी आया है और हमारे पास पॉसिबल एविडेंस हैं तो उस, उस आधार पे जो हमारे न्यायाधीश हैं वो जजमेंट दे सकते हैं। तो पहले सर बहुत सारी चीज़ें थी जो कि अब चेंज हो गई है, जो कि कहीं ना कहीं न्याय को ही आगे बढ़ाने का काम करेगा सर।
ये ठीक, बहुत अच्छी बात।
जी सर।
मतलब इसमें है कि अगर आप अनुपस्थित हैं तो आपकी अनुपस्थिति में भी मुकदमा चलेगा।
आप कह सकते हैं कि न्याय प्रक्रिया को सरल किया गया,
चल सकते हैं। जी सर।
हम्म हम्म।
इसके कारण आप जब जजेज को पावर रहेगा तो वो कर सकते हैं और न्याय तेजी से होगा और तेजी से न्याय होता हुआ दिखेगा।
जी सर। जैसे पहले भी क्या होता था सर कि जैसे कि आम जनमानस जो होते हैं, जब उनको कोई नोटिस आता है या विटनेस के तौर पे या उनको कोर्ट बुलाया जाता है तो वो बहुत ही चिंतित हो जाते हैं कि कोर्ट जाना होगा, लफड़े में फंसना होगा, टाइम निकालना होगा, पैसे खर्च होंगे।
हम्म। हम्म
तो सर एक बहुत अच्छा प्रावधान किया गया है इस न्याय संहिता में कि सर आप डायरेक्टली ऑनलाइन भी आप प्रेजेंट हो सकते हैं। कोई डॉक्यूमेंट भेजना है तो आप उसको ऑनलाइन भी भेज सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली आप भेज सकते हैं। डॉक्यूमेंट सिर्फ आप रिटर्न और ओरल नहीं हो सकता, वो इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट को भी इसमें ऐड कर लिया गया है। तो जिससे कि क्या है सर कि अगर मैं कहीं जॉब भी करता हूँ तो लोग नहीं आते थे जस्टिस के लिए कि जाना होगा, छुट्टी लेना होगा, बट आज के डेट में ऐसा नहीं, वो जहाँ हैं वहीं से ऑनलाइन के थ्रू, वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू वो कोर्ट में अपीयर हो सकते हैं, किसी भी डॉक्यूमेंट को कोर्ट में रख सकते हैं सर।
बड़ी अच्छी बात।
जी सर, बहुत हाँ, बहुत अच्छी पहल है सर, ये बहुत अच्छी पहल है।
बहुत, ये तो बड़ा, बहुत अच्छा प्रावधान किया गया है, सच बहुत अच्छी पहल है। बालकों की आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
इसमें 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 जानते हैं कहा गया है कि इसमें इतनी दूरदर्शिता रखी गई है और दिखाई गई है कि जो वर्तमान में तकनीक है उसको तो समाहित किया गया, सौ वर्षों की तकनीक जो आगे सौ वर्ष आएगी उस तकनीक को भी ध्यान में रखकर सभी नियमों में परिवर्तन करके इसे में कानून में समाहित किया गया है। तो इतना आगे सोच है सरकार का, आप समझ सकते हैं कि अगला सौ साल जो परिवर्तन होगा उसका भी एक तरह से
बिल्कुल।
जी सर।
इसमें समाहित किया गया है कि उसके आधार पर निर्णय हो और निर्णय में आसानी हो।
बिल्कुल सही बात आपने बताई, बहुत अच्छी बात बताई। आकाश जी फिर से आपके पास आना चाहेंगे, इसमें अवयस्क बालकों से संबंधित भी कुछ प्रावधान किए गए हैं?
जी सर। जी। जी सर। सर जैसा कि मैंने रेप की पहले भी बात की है सर, बाकी जो सर जो चेंजेस हुई है, बाकी तो सर बालकों के लिए जैसे बेगिंग के लिए है या फैक्ट्री में काम करने के लिए है, उसके लिए तो सर प्रावधान पहले भी थे और आज भी हैं।
हम्म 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 हम्म।
उसके बस जो हमारा सेक्शन का जो नंबर है वो ऊपर नीचे की गई है, लेकिन सर जो मेजर प्रावधान है सर वो रेप के केसेस में है सर, कि अगर कोई भी बालक है जो अठारह साल से कम की उम्र का कोई भी बच्चा है तो वो बालक कहलाता है, है ना। तो उसके लिए सर हमारे पास प्रावधान है जो कि डेथ पेनल्टी के रूप में आया है सर।
वृद्धों के लिए भी कुछ है इसमें?
जी सर, वृद्धों के लिए सर ये प्रावधान है कि जैसे कि सर अगर आपको वृद्धों से कुछ स्टेटमेंट लेना है तो वो वृद्धों की ज़रूरत नहीं है कि वो जाएं थाने में जाएं या कोर्ट में जाएं, ठीक है ना।
ठीक है।
पुलिस ऑफिसर खुद जो है उनकी टेस्टिमोनी लेने के लिए उनके घर पे आ सकते हैं, घर पे आके उनकी टेस्टिमोनी लेंगे। अगर कोई विक्टिम ऑफ रेप है तो उस केस में भी पुलिस ऑफिसर जो है वो बाउंड है या उसकी ये ड्यूटी है कि उनके घर पे ही जाके उनकी जो भी पॉइंट है या जो भी उनकी स्टेटमेंट है वो घर पे ही आके दर्ज करने की सुविधा दी गई है सर।
महिलाओं से संबंधित कोई गवाही के संबंध में कुछ दिया गया है इसमें?
नहीं सर, महिलाओं को लेके तो ऐसा कुछ नहीं सर। दो चीज़ें हैं, एक तो सर कि जो कि माइनर हैं जिनकी उम्र 18 साल से कम की बात है, या फिर सर जो कि बहुत बुजुर्ग हो गए हैं, तो दोनों केसेस में ये सुविधा दी गई है कि वो अनावश्यक पर, परेशान ना हो, तो थाने के चक्कर ना लगाएं। ये एसओची की एसएचओ की ड्यूटी होगी कि वो खुद आके वो चीज़ों का बयान दर्ज करें, उन हाँ, पीड़िता के घर पे ही आके बयान को दर्ज की जाएगी।
थोड़ा समअप करते हैं इसको विश्लेषण रूप से।
जी सर।
जो समझ में आई बातें वो ये है कि एफआईआर के लिए अब लोगों को भटकना नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा।
सबसे बड़ी बात ये हुई, तारीख पे तारीख का सिलसिला जो चलता था वो भी खत्म हो गया।
जी सर। जी सर।
वृद्ध और महिलाओं के लिए इसमें विशेष रूप से व्यवस्थाएं की गई है।
विशेष प्रावधान की गई है सर।
सामूहिक अगर कोई अपराध होता है तो उसके लिए भी विशेष प्रावधान है।
जी सर।
राजद्रोह और देशद्रोह से संबंधित भी इसमें विशेष प्रावधान किए गए।
जी सर।
विनय जी, आप कुछ बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को संक्षेप में?
नहीं, एक तो जो 302 था वो बदल के धारा अब 101 हो गया, हत्या का, जो एक बड़ा प्रचलित धारा था, जो आम लोग जानते थे कि ये 302 का मुकदमा है, मतलब हत्या का मुकदमा, अब वो 101 में बदल गया।
जी,
तो कई धाराओं में परिवर्तन हुआ है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा निर्णय है और इससे
थोड़ा समय की कमी है विनय जी, आपको रोकना चाहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का हमारे स्टूडियो में आने। विनय जी, आपने समय दिया, हमारे दर्शकों को बताया, अच्छी बातें बताई।
जी सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आकाश जी, आपने बहुत सारगर्भित रूप से
धन्यवाद सर।
नमस्कार।
धन्यवाद।
समझाया, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।